तो अगर अभी भी आपका रैली का एग्ज़ाम बाकी है, रिटर्न अभी देने वाले हैं तो जाकर पहले परीक्षा पर एक बार सेट जरूर मार लीजिएगा। दोनों ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, एक्स और वाई दोनों का है, जाकर दोनों इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा परीक्षा ऐप पर। कूपन कोड आपका Ara Wala50 का यूज करना है, जो आपको स्क्रीन पर अभी थोड़ा सा जूम कर देते दिख रहा होगा। देखिए जैसे ही इसको कैपिटल में पूरा डाल दीजिएगा Ara Wala50, पचास परसेंट का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। रैली के लिए जाकर आप लगा सकते हैं, वहाँ पर आपका स्कोर और अच्छा हो जाएगा। ठीक, लिंक डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा। तो इंडियन एयरफोर्स का जो फेज टू है वो 11 जनवरी से स्टार्ट हो जाएगा। अब आपके सामने बहुत ही कम टाइम रह गया है, जितना हो सके आप लोग तैयारी हाई लेवल वाला करिए, ठीक है। अब ये बहाना नहीं चलेगा कि अब ये कल करेंगे, परसों करेंगे, ये करेंगे। देखिए जो हम बोलते हैं वो करते भी हैं। जैसे कि दोपहर में बोले थे कि शाम को आपको डीएफटी का वीडियो दे देंगे, तो आपको दे दिए, ओके। क्योंकि अब हम एक्टिव हो चुके हैं। अब आपका जितना भी 20 से 25 टॉपिक इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसी में से आपका पक्का ना कोई ना कोई उसमें से पक्का आएगा ही आएगा, ठीक। तो कल से आपको मिलता रहेगा। आपको अब क्या है कि एक एक करके टॉपिक आपको हो सके तो दिन में 4-5 वीडियो अगर डालना भी पड़े तो हम डाल देंगे, बट आपको जो है कि टॉपिक मिलेगा उसके हिसाब से आपको अपना इंट्रो तो बता ही दिए हैं। दोपहर में इंट्रोडक्शन पर एक जो ऑडियो दिए हैं उसको उसी तरह से आपको ऑडियो को मतलब कि सुनना है और सुनने के बाद अपना एक इंट्रोडक्शन को तैयार करना है। तैयार करने के बाद आप हमको व्हाट्सएप पर भेज सकते हैं कि सर मेरा कैसा है, क्या मेरा सिलेक्शन लायक ये इंट्रोडक्शन है, क्या नहीं है, सारा कुछ हम आपको बता देंगे, ठीक है। आप भेज दीजिएगा, हम जाकर अभी चेक करने वाले हैं क्योंकि चेक किए नहीं है, तो रात को हम चेक कर लेते हैं और जो भी होता है हम आपको बता देंगे, ठीक। तो ये देखिए डीएफटी, ये पिछला बार ये टेस्ट इंक्लूड हुआ था। काफ़ी सारे कैंडिडेट आपके तरह ही डरे हुए थे कि सर पता नहीं क्या होगा, ये जो नया टेस्ट है हमको तो समझ ही में नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर आपको कोई दिक्कत वाला बात नहीं है, आराम से आप यहाँ पर कर लीजिएगा। क्योंकि अगर आप फेज वन का इंग्लिश का एग्ज़ाम में 20 में 19 18 ला रहे हैं तो ये तो भैया बहुत ही आसान है। ये तो एकदम समझ लीजिए कि एक छोटा सा है। वहाँ पर क्या था कि आपको पैसेज देखने को मिला था फेज वन में, बस यहाँ पर आपको पैसेज को हटा देना है। यहाँ पैसेज का सीन नहीं रहता है, बट यहाँ पर 20 क्वेश्चन आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहता है, जहाँ पर 10 नंबर आपको कंपलसरी लाना पास करने के लिए। 10 से ज़्यादा है आप यहाँ से निकल गए, ठीक। यहाँ से 16 17 18 नंबर लाया था पिछला बार, जो फर्स्ट टाइम गया था उसका इतना आया था। तो आप सोचिए, आपको तो इतना गाइड करके भेज रहे हैं आपको, तो मतलब कि हमको नहीं, आपको क्वेश्चन छोड़ना नहीं है। अब आए या ना आए आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है, आपको क्वेश्चन नहीं छोड़ना। भले तुक्का लास्ट में 10 नंबर आप पहले 10 से 12 नंबर आप 100% मार लीजिए, 15 नंबर आपको आ रहा है तो 15 नंबर आप सही कर लीजिए। अगर लग रहा है कि 5 क्वेश्चन हमसे छूट रहा है तो वहाँ पर आप तुक्का मार सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपका नेगेटिव मार्किंग तो है नहीं कि गलत कर देंगे तो भैया मेरा zero point two five marks cut जाएगा।
तो ऐसा है यहाँ पर तो सीन है नहीं। तो 20 क्वेश्चन मिलेगा आपको, नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर वैसा वैसा कुछ होता नहीं है। बस आपको 10 प्लस सही करना है। 10 से 15 के बीच में आपको पूरी तरीके से 100 परसेंट श्योर हो जाना है कि अब मेरा इतना सही है, कोई नहीं काट सकता है। अब जो मेरा क्वेश्चन पाँच से छः क्वेश्चन बचा है, जहाँ पर आपको हमको लग रहा है कि ये होगा वो होगा, तो वहाँ पर तुक्का मार के निकल जाना, एक दो सही होगा तो ठीक है, नहीं तो आप तो पास तो कर ही गए हैं आप, ठीक। अब यहाँ पर देख लीजिए कि डीएफटी में क्या से क्या क्वेश्चन, पंद्रह मिनट का टाइमिंग, बीस क्वेश्चन आपका रहता है, पंद्रह मिनट टाइम रहता है, दस पासिंग मार्क्स के लिए। तो यहाँ पर देखिए दो आपका एंटोनिमस रहता है। अब एक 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 चीज़ बता दें आपको, दो एंटो आएगा यहाँ पर और दो आपका साइनो रहता है, दो आपको वन वर्ड्स मिल जाएगा, दो ईडियम से यहाँ पर दो से तीन क्वेश्चन टेन से निकल के आएगा, एक आर्टिकल रहेगा आपका, एक प्रीपोजिशन, दो वर्ब रहेगा और दो क्वेश्चन आपका स्पेलिंग एरर से आ सकता है, ओके। और एक चीज़ यहाँ पर वोकैब पर ज़्यादा ध्यान देना, अगर आप अभी भी समय आपके पास तो थोड़ा सा वोकैब पर ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। पासिंग मार्क्स आपका टेन रहता है, यानी कि साइनो एंडो से दो दो क्वेश्चन आपका वन वर्ड, दो एडियम्स, दो तीन question tense, one article, preposition, verb, यानी कि पार्ट्स ऑफ स्पीच अगर आप ध्यान से एक बार पढ़ लेंगे अच्छे तरीके से तो यहाँ से फिफ्टीन प्लस आप आराम से कर पाएंगे, ठीक। कोई यहाँ पर बड़ा ये चीज़ टेस्ट नहीं है, यहाँ से कोई आउट नहीं होता है और इसके लिए आपको कोई कोचिंग, बड़ा कोचिंग ज्वाइन करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ने वाला है। जैसा आप जो बुक लिए फ़ेज वन के लिए, जैसा तैयारी आपका फेज वन में था वही सिंपल वही चीज़ है, ठीक। यहाँ पर पैसेज नहीं है, बस कहानी सेम है आपका, और यहाँ पर ज़्यादा दिमाग लगाने की कोई भी ज़रूरत भी नहीं है। इस टेस्ट पर आप उतना फोकस मत करिएगा, आपको ग्रुप डिस्कशन पर ज़्यादा ध्यान देना, ये खुद निकल जाएगा आपका। अब अगला जो वीडियो बनाएंगे एस आर टी के ऊपर होगा। एस आर टी में कहाँ से कितने रीजनिंग से क्वेश्चन एस आर टी में रहता है। अब जिनका रीजनिंग थोड़ा सा इधर उधर रहेगा, आप देख लीजिएगा कि एस आर टी में कहाँ से कितना रीजनिंग के किस सेक्शन से कितना क्वेश्चन आता है। ओके, तो मिलेंगे कल। फर्स्ट टॉपिक होगा रेलवे से रिलेटेड टॉपिक होगा और भी कुछ टॉपिक होगा जो मतलब कि आपको मिल जाएगा। जो कल वीडियो डालेंगे वहाँ पर डायरेक्ट टॉपिक ही आएगा। तो अगर आपको अगर अभी भी डाउट है तो पूछ सकते हैं, यही रहता है आपका। नीचे इसका डाल देंगे पीडीएफ, डाउनलोड कर लीजिएगा, अपने हिसाब से इसको तैयार कर लीजिएगा। Sino anto one word idiom, दो तीन क्वेश्चन टेंस, आर्टिकल, प्रीपोजिशन, यही सब आता है। ओके, इसमें बड़ा कोई ऐसा चीज़ नहीं है। आप किसी से भी पूछिएगा बोलेगा भैया इसमें कोई जान नहीं है, ठीक। यहाँ पर बहुत ही कम कैंडिडेट आउट हुए हैं। पिछला बार फेज टू रिव्यू उठाइएगा मेरे चैनल से देखिएगा, कोई आउट नहीं होते। एस आर टी से भले चार पाँच आउट हो जाएंगे, बात की बात है, पाँच कैंडिडेट छः कैंडिडेट एस आर टी से जाते हैं। डी एफ टी से बहुत ही कम चांस रहता है, ठीक, क्योंकि यहाँ उस लेवल का ये एग्ज़ाम है ही नहीं है। दस नंबर अगर मान लीजिए बीस में दस नहीं आए तो क्या है, इंग्लिश पढ़कर मतलब कि समझ ही रहे हैं। तो चलिए वीडियो को लाइक करिए और वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा, ग्रुप में कहीं पर भी शेयर कर दीजिएगा, ठीक। और कमेंट में अगर आपको लग रहा है कि ये चीज़ पर वीडियो चाहिए तो हम देंगे।